नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका अपने YouTube channel Rpsc Official में। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि आज हम किस टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम Tokyo olympic 2020 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न प्रश्नों के बारे में जानेंगे, कुछ फैक्ट के बारे में जानेंगे कि Tokyo olympic 2020 में किस खिलाड़ी ने कौन सा पदक जीता है और उसमें भारत का क्या योगदान रहा है। और दोस्तों, यह एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से 100% निश्चित रूप से दोस्तों, चाहे वो सेंट्रल लेवल का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई स्टेट लेवल का एग्ज़ाम हो, 100% दोस्तों एक या दो प्रश्न इसमें से पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। और मैं ये विश्वास दिलाता हूँ आपको कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको Tokyo olympic 2020 से संबंधित कहीं और से कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं अपने इस सेशन की। तो दोस्तों देखिए कि आगे बढ़ो की थीम के साथ बत्तीसवां ओलंपियाड शुरू। तो सबसे पहले अपने को ये बात ध्यान में रखनी है कि Tokyo olympic 2020 की थीम क्या थी, आगे बढ़ो। और ये कौन से नंबर का था दोस्तों, बत्तीसवें नंबर का। तो ओपनिंग सेरेमनी में आए थे दस हज़ार चार सौ लोग। तो आखिरकार तीन सौ चौंसठ दिन की देरी से बत्तीसवां ओलंपियाड शुरू हो गया। तो तीन सौ चौंसठ दिन की देरी अपने को पता है क्यों हुई थी, COVID-19 के कारण। नेशनल स्टेडियम में आगे बढ़ो की थीम के साथ शुक्रवार को Tokyo गेम्स शुरू हुए। कोविड की वजह से जिसका निधन हुआ, सबसे पहले उनको श्रद्धांजलि दी गई। बांग्लादेश बांग्लादेश के सोशल आंत्रप्रेन्योर नोबेल पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस को ओलंपिक लॉरियल दिया गया। तो इस बात को ध्यान में रखना है कि ओलंपिक लॉरियल किसको दिया गया था, बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस को। मार्च पास्ट में सबसे पहला दल ग्रीस का था। मतलब जो मार्च पास्ट हुआ उसके अंदर सबसे पहला दल किसका था दोस्तों, ग्रीस का था। और 21वें नंबर पे जैसे ही मैरी कॉम और मनप्रीत की अगुवाई में भारतीय दल ने प्रवेश किया, तो मतलब 21वें नंबर पे कौन आया, देखो दोस्तों, ये देखो भारत की आन बान शान, ये कौन है दोस्तों, मैरी कॉम, ठीक है। और ये कौन है दोस्तों, हॉकी के जादूगर मनप्रीत सिंह। तो इन्होंने क्या है, ध्वजवाहक का काम किया था Tokyo श्री गणेश के दौरान। सबसे पहले दोस्तों कौन आया था, ग्रीस। अब उसके बाद क्या दोस्तों, एक अगुवाई में भारतीय दल ने प्रवेश किया तो ऐसा लग रहा था कि 135 करोड़ लोगों की उम्मीदों का तिरंगा लहरा रहा है। सबसे अंत में आए मेजबान Japan के खिलाड़ियों का सम्राट नारुहितो, फ्रांस के राष्ट्रपति इमानुअल मैक्रो, अमेरिका की first lady Jill Biden, IOC अध्यक्ष थॉमस बाक सहित मौजूद अतिथियों ने स्वागत किया। तो दोस्तों जो ओलंपिक है बहुत ही धूमधाम से इसकी शुरुआत की गई। अब देखिए दोस्तों इधर ये ये क्या है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है यहाँ पे, मैं इनकी बात कर रहा हूँ। Japan की नाओमी ओसाका ने ओलंपिक फ्लेम रोशन की। ये दोस्तों Japan की नाओमी ओसाका है जिन्होंने ओलंपिक मशाल जलाई। ये आपको हमें ध्यान में रखनी, इस बात को गांठ बांध के रख लेना दोस्तों कि ओलंपिक मशाल किसने जलाई थी, Japan की नाओमी ओसाका ने। और दोस्तों ये नाओमी ओसाका है, ये टेबल टेनिस की शानदार खिलाड़ी है दोस्तों। इसने काफ़ी यूएस ओपन, फ्रेंच ओपन ये प्रतियोगिताएं जीती है। अब नेक्स्ट देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, चांदी सी चमक, 26 साल की वेट लिफ्टर मीराबाई चानू मां से तोहफे में मिले इयररिंग्स पहनकर मेट पर उतरी, मां के गुड लक से देश को मेडल। तो देखिए दोस्तों, ये मीराबाई चानू है और मीराबाई चानू ने भारत को पहला ही पहला मेडल जो दिलाया था वो मीराबाई चानू ने ही दिलाया था दोस्तों। तो इसमें पढ़ते हैं अपने इसको। देखिए दोस्तों, ओलंपिक में महिलाओं ने लगाई मेडल की हैट्रिक, चेहरे पर हल्की मुस्कान लिए मेट पर उतरी मीराबाई चानू ने Tokyo 2020 के दूसरे दिन पूरे देशवासियों को खुशी की वजह दी। 26 साल की वेट लिफ्टर मीराबाई चानू जो कि उनचास जो उनचास के जी इवेंट से इनका संबंध है, के सिल्वर मेडल ने करोड़ों फैंस के चेहरे पर गोल्डन चमक बिखेरी। मणिपुर की मीरा मां के गुड लक के साथ Tokyo पहुंची। देखिए दोस्तों, मीराबाई चानू के बारे में अपने को कुछ फैक्ट ध्यान में रखने हैं। एक तो इन्होंने Tokyo olympic 2020 में कौन सा मेडल जीता? सिल्वर मेडल जीता था, ठीक है दोस्तों। और इनका जो खेल है वो कौन सा है दोस्तों, ये आप इस फोटो में साफ साफ देख सकते हैं, वेट लिफ्टिंग या भारोत्तोलन खेल है इनका। और इनका संबंध किस राज्य से है? तो दोस्तों इनका संबंध है वो किस राज्य से है? मणिपुर से है दोस्तों। आगे पढ़ते हैं दोस्तों, माँ से मिले तोहफे में मिले सोने के रंग पहने थे जो ओलंपिक रिंग में डिजाइन के थे। मीरा ओलंपिक में सिल्वर जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला खिलाड़ी बनी। तो ये दूसरी भारतीय महिला खिलाड़ी है दोस्तों। मीरा की माँ ने भावुक होते हुए कहा, मैं टीवी पर उसका इवेंट देख रही थी, तभी मैं मैंने ये रिंग्स देखे जो मैंने रियो ओलंपिक से पहले उसको दिए थे। मैंने अपने गहने बेचकर और कुछ सेविंग से ये बनवाए थे। मीरा ने 202 किलो अट्ठासी स्नैच और 115 क्वीन एंड जर्क वजन उठाया। चीन की होउ जी हुई 210 किलो ने ओलंपिक रिकॉर्ड के साथ गोल्ड जीता, जबकि इंडोनेशिया की विंडी केंतिका एक सौ चौरानवे किलो को ब्रॉन्ज मिला। ओलंपिक में भारत के लिए महिला खिलाड़ी ने लगातार तीसरा मेडल जीता। रियो में सिंधु और साक्षी ने भी मेडल जीते। अब देखिए दोस्तों, इन्होंने मीराबाई चानू ने भारत के लिए कौन सा पदक जीता था अपने को ध्यान में रखना है, सिल्वर। और इनकी जो कैटेगरी है वो है 49 केजी से। इनका संबंध किससे है दोस्तों? मणिपुर राज्य से है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, भारत की लाडली कौन है? पीवी सिंधु। तो सिंधु ने चीनी खिलाड़ी को हराकर ब्रॉन्ज जीता। तो सबसे पहले ये बात अपने को ध्यान रखनी है कि जो पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता था? ब्रॉन्ज जीता था दोस्तों। ब्रॉन्ज पदक पीवी सिंधु ने जीता था। और अब देखिए दोस्तों, 125 साल में पहली बार दो मेडल जीतने वाली भारतीय पहली भारतीय महिला, यानी सफलता भारतीय महिला ओपिनियन ओपिनियन। Tokyo पीवी सिंधु 125 साल के ओलंपिक में भारत के लिए दो मेडल जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है। तो ये दोस्तों अपने को ध्यान में रखना है कि 125 साल के इतिहास के अंदर जो दो मेडल जीते हैं वो किसने जीते हैं? पीवी सिंधु ने जीते हैं। 26 साल की सिंधु ने रविवार को चीन की बिंगियनजियाओं को, ये दोस्तों ध्यान में रखना है, इस इन्होंने किस किन को हराया था? बिंगिनजियाओं को इक्कीस तेरह इक्कीस पंद्रह से हराकर ब्रॉन्ज जीता है। और इन्होंने रियो ओलंपिक में सिल्वर जीता था। ओलंपिक में अब तक भारत के सिर्फ दो खिलाड़ी एकल एक से ज़्यादा मेडल जीत पाए हैं। पहले सुशील कुमार है और दूसरी है सिंधु। और इनके साथ ही Tokyo olympic में मेडल टेली में भारत के दो मेडल हो गए हैं। बॉक्सर लवलीना सेमीफाइनल में पूछकर मेडल पक्का कर चुकी है। तो देखिए दोस्तों, पहला मेडल अपने को किसने दिलाया था? पहला मेडल अपने को दिलाया था ये वेट लिफ्टिंग मीराबाई चानू ने। कौन सा पदक जीता था दोस्तों? ये सिल्वर पदक। और पीवी सिंधु ने कौन सा जीता है दोस्तों? पीवी सिंधु ने जीता है ब्रॉन्ज पदक। तो देखिए दोस्तों, इनका कथन है यहाँ पे, ये मेरे अंदर भावनाओं का ज्वार ज्वार उमड़ रहा था, मुझे खुशी होना चाहिए कि मैंने कांस्य पदक जीता है या दुखी होना चाहिए कि मैंने फाइनल में खेलने का मौका गंवा दिया, पीवी सिंधु। देखिए दोस्तों, इनकी सोच है वो कितनी पॉजिटिव सोच है दोस्तों। ये कह रही है कि या तो मुझे खुश होना चाहिए कि मैंने कांस्य पदक जीत लिया है, देश को कांस्य पदक दिलाया है, और यह ये कह रही है कि या मुझे दुखी होना चाहिए कि मैंने जो फाइनल में खेलने का मौका गंवा दिया। और इनको उत्साहित करने के लिए अपने प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या कहा इनके बारे में, हम सभी पीवी सिंधु के शानदार प्रदर्शन से उत्साहित हैं, कांस्य जीतने पर बधाई, वे भारत का गौरव है और हमारे सबसे बेहतरीन ओलंपिक खिलाड़ी में से एक है। तो देश दोस्तों, जो देश के लिए देखो दोस्तों काम करते हैं उनका सम्मान क्या है, प्रधानमंत्री तक भी करते हैं दोस्तों। और दोस्तों अपने को एक बात इनके बारे में और ध्यान में रखनी है कि जो इनका खेल है वो कौन सा है दोस्तों, बैडमिंटन के खिलाड़ी है ये। आगे दोस्तों देखिए, ये है हॉकी की टीम। और हॉकी में क्या किया दोस्तों, वर्ल्ड नंबर चार भारतीय टीम ने ब्रॉन्ज मेडल मैच में नंबर पाँच जर्मनी को पाँच चार से हराया। तो सबसे पहले अपने को ये बात ध्यान में रखनी है कि जो भारतीय हॉकी टीम ने कौन सा मेडल जीता था दोस्तों? Bronze medal. और हराया किसने, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जर्मनी को। और कितने से हराया दोस्तों? पाँच चार गोल से हराया। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारतीय हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता और जर्मनी को हराया, पाँच चार से हराया। और इन इसी के साथ अपने को एक सवाल और ध्यान में रखना है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, गोलकीपर, इनके बारे में भी प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों, गोलकीपर के बारे में कि इनका नाम क्या है, पी आर श्रीजेश। तो भारत के जो गोलकीपर है जो हॉकी टीम के, वो कौन थे दोस्तों? P R Sreejesh. P R Sreejesh थे दोस्तों, ये यहाँ पे इधर पी आर श्रीजेश। और जो भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे दोस्तों? मनप्रीत सिंह। तो इनके लिए भी देखो दोस्तों, अंतिम छः सेकंड करो या मरो की तरह तरह थे, इक्कीस साल से मेडल का इंतजार था। और गोलकीपर पी आर श्रीजेश मैच खत्म होने के बाद गोल पोस्ट के सामने दंडावत हो गए, मतलब बहुत इनको खुशी हुई दोस्तों। और इसी प्रकार जो हमारी टीम है, भारतीय टीम है, इन्होंने कौन सा मेडल जीता था दोस्तों? ये देख लो दोस्तों, ब्रॉन्ज मेडल जीता जर्मनी को पाँच चार से हराकर। और भारतीय टीम के हॉकी टीम के कप्तान कौन कौन है दोस्तों? मनप्रीत सिंह। और गोलकीपर का विशेष तौर पर अपने को ध्यान में रखना है, ये रहा दोस्तों पी आर श्रीजेश। ये इनके बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों, रेसलिंग, ये है दोस्तों हरियाणा का शेर, कौन है दोस्तों? रवि कुमार दहिया। तो देखिए दोस्तों, सत्तावन किग्रा के फाइनल में रवि कुमार दहिया को रूसी पहलवान जाउन अगवे ने सात चार से हराया। कमबैक नहीं कर सके रवि और मिला क्या दोस्तों? सिल्वर। तो रवि कुमार दहिया ने कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? सिल्वर पदक इन्होंने जीता है। अब तक सिल्वर पदक कौन कौन जीत चुका है दोस्तों? मीराबाई चानू ने जीता है। और दोस्तों सिल्वर पदक कौन किसने जीता है दोस्तों? रवि कुमार दहिया ने। और ब्रॉन्ज पदक किसने जीता है? भारतीय हॉकी टीम ने जीता है और पीवी सिंधु ने जीता है। तो अब देखिए दोस्तों, पढ़ते हैं इनके बारे में। भारतीयों को रेसलिंग में बजरंग और सीमा से उम्मीदें। रवि दहिया के पास इतिहास बनाने का मौका था, लेकिन वे फाइनल में हार गए। सत्तावन किग्रा के रूप में रूस के जाउर उगुएव को हराकर उन्हें सिल्वर से ही संतोष करना पड़ा। तो इसमें अपने को एक बात ध्यान में रखनी है कि इनका जो इवेंट है वो कितना है दोस्तों? सत्तावन के जी है। सत्तावन के जी बाहर से लड़ते हैं दोस्तों। और इन्होंने हराया किसको? जाउर अगुए को। इतनी बात दोस्तों इन, इनकी ध्यान में रखनी है अपने को, कि कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, बॉक्सिंग। वर्ल्ड चैंपियन के सामने आ नहीं, वर्ल्ड चैंपियन के सामने नहीं टिकी लवलीना, जीरो पाँच से हारी। तो देखिए दोस्तों, भारतीय बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन को 69 किग्रा के सेमीफाइनल में हार का सामना करना पड़ा। तेईस साल की लवलीना को वर्ल्ड चैंपियन बुसेनाजी सुरेनेमेली ने पाँच जीरो से हराया। तुर्की की सुरमेनेली शुरू से हावी रही और तीस छब्बीस, तीस छब्बीस, तीस पच्चीस, तीस पच्चीस, तीस पच्चीस के मैच अपने नाम कर किया। लवलीना को अपने ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल से ही संतोष करना पड़ा। तो इन्होंने कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और इनकी कैटेगरी देख लो दोस्तों, 69 किग्रा। ये बात अपने को ध्यान में रखनी है किन के बारे में? लवलीना के बारे में। और लवलीना का संबंध दोस्तों किस खेल से है? बॉक्सिंग से। दुश्मनों के छक्के छुटाती है ये लवलीना, हमारी भारत की शेरनी। आगे दोस्तों देखिए, एक तरफा जीते बजरंग, वे पूरे मुकाबले में अटैकिंग खेले। तो बजरंग जो पूनिया है दोस्तों, हरियाणा का शेर है। बजरंग पूनिया भले ही गोल्ड वाली उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए हो, लेकिन वे खाली हाथ नहीं लौटे। बजरंग ने कजाकिस्तान के नियाज वे नियाज बेकोव को आठ जीरो से हराकर ब्रॉन्ज हासिल किया। देखिए दोस्तों कितनी बड़ी जीत, आठ जीरो से हराकर ब्रॉन्ज हासिल किया दोस्तों किसने? बजरंग पूनिया ने। और इसी में देखिए दोस्तों, बजरंग के के पदक के साथ भारतीय पहलवान ने दो पोडियम फिनिश हासिल कर अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन की बराबरी की। रवि दहिया ने सिल्वर जीता था। रवि दहिया पहले सिल्वर जीत चुके थे और बजरंग जो पहलवान है इन्होंने कौन सा जीता था दोस्तों? ब्रॉन्ज। तो आप याद रख सकते हो बजरंग ब से ब्रॉन्ज याद रख सकते हो Tokyo olympic 2020 के अंतर्गत। अब देखिए दोस्तों, ये देखिए इंतज़ार ख़त्म। जी हाँ, इंतज़ार ख़त्म हो गया अपना देश का। क्यों? क्योंकि नीरज चोपड़ा ने अपने को कौन सा मेडल दिला दिया देश को? जी हाँ, गोल्ड मेडल दोस्तों। देखिए ये है भारत का बब्बर शेर। 121 साल के भारत के ओलंपिक इतिहास में यह पहला मौका है जब भारत ने एक ही गेम्स में तीनों मेडल यानी गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज जीते। जी हाँ दोस्तों, ये 121 साल के इतिहास का पहला ओलंपिक मेडल है जिसमें तीनों ही मेडल जीते हैं। गोल्ड किसने जीता है दोस्तों? नीरज चोपड़ा ने। तो देखिए दोस्तों, इन्होंने इनका जो थ्रो मीटर है वो अपने को ध्यान में रखना है, ये वाला। ये दोस्तों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम के अंतर्गत पूछा जाएगा कि उन्होंने कितने थ्रो मीटर जो भाला फेंका और जिसकी वजह से उनको स्वर्ण पदक हासिल हुआ। तो कितना दोस्तों? 87.58, सतासी पॉइंट अट्ठावन मीटर जो थ्रो किया Tokyo olympic 2020 के अंतर्गत। और इनका संबंध तो आपको पता ही है दोस्तों किस खेल से है, भाला फेंक या जवेलियन थ्रो।
ये देखो दोस्तों, इनको पिता को कितनी खुशी हुई है। मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे बेटे के प्रयास से देश का सपना पूरा हुआ है। उसके ट्रेनिंग के स्तर को देखने के बाद में हमें यकीनन हो गया कि वह पदक जीतेगा। इस प्रकार दोस्तों भारत को कुल सात मेडल हासिल हुए, जिनमें से एक स्वर्ण, दो सिल्वर और चार रजत पदक थे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, भारत इकतालीस साल बाद टॉप पचास में शामिल हुआ है और जो Tokyo olympic 2020 है, इनमें से फर्स्ट स्थान पर कौन रहा है दोस्तों? अमेरिका। और अमेरिका ने कितने कितने मेडल जीते हैं दोस्तों? उनतालीस गोल्ड, इकतालीस सिल्वर और ब्रॉन्ज तैंतीस। दो नंबर पे चीन रहा है दोस्तों, तीन नंबर पे Japan, चार पे ब्रिटेन और अपना भारत कितने नंबर पे रहा है दोस्तों? अड़तालीसवें नंबर पे रहा है। इम्पोर्टेंट है, इसने एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज पदक जीते हैं। तो ये पढ़ते हैं दोस्तों, भारत अड़तालीसवें पर रहा, दो सौ तीन देश, तीन विशेष दल उतरे, तिरानवे को ही मेडल। भारत एक गोल्ड समेत चार मेडल जीतकर अड़तालीसवें नंबर पर रहा है। यहाँ एक सौ ये एक सौ इक्कीस साल का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। भारत इकतालीस साल बाद टॉप पचास में उन्नीस सौ अस्सी के मास्को ओलंपिक में तेईसवें नंबर पर था और उसके बाद कभी टॉप पचास में नहीं रहा। तो आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमारे पदक वीर कौन कौन है दोस्तों? नीरज चोपड़ा, भाला फेंक, मीराबाई चानू, रवि दहिया, बजरंग पूनिया, पीवी सिंधु, लवलीना और पुरुष हॉकी टीम। और इन जो इतने खिलाड़ियों ने अपने लिए देश के लिए मेडल लेके आए थे दोस्तों। और वहीं जब ये समापन समारोह था दोस्तों, तो समापन समारोह के अंदर आप देख सकते हो ध्वजवाहक कौन थे। तो समापन समारोह के अंदर ध्वजवाहक मारे थे बजरंग पूनिया दोस्तों। और श्री गणेश में ध्वजवाहक कौन ध्वजवाहक कौन थे दोस्तों? तो श्री गणेश के अंतर्गत लवलीना और मनप्रीत सिंह दोस्तों। तो आइए दोस्तों, अब हम जानकारी लेते हैं कि जिन जिन ने भी भारत के लिए मेडल जीता है उनके बारे में थोड़ी व्यक्तिगत जानकारी हो जाए, क्योंकि इनसे संबंधित भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस के कौन सा खिलाड़ी है, वो किस राज्य से निवास करता है, उसका संबंध किस खेल से है। तो आइए दोस्तों, तो ये है दोस्तों मनप्रीत सिंह। ये कहाँ से है दोस्तों? ये है पंजाब से और कप्तान है भारतीय पुरुष हॉकी टीम के। और भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने कौन सा मेडल जीता था दोस्तों Tokyo 2020 के अंतर्गत? ब्रॉन्ज। नेक्स्ट, ये देखिए दोस्तों, चानू साइकोम मीराबाई। इनका पूरा नाम क्या दोस्तों? चानू साइकोम मीराबाई। कहाँ की है दोस्तों? मणिपुर की है। ध्यान में रखना है दोस्तों, पूछा भी जा चुका है। और खेल क्या इनका? वेट लिफ्टिंग या भारोत्तोलन। और कैटेगरी कौन सी है दोस्तों? 49 के जी। ये अपने को ध्यान में रखना है।
अगला है दोस्तों नीरज चोपड़ा। तो नीरज चोपड़ा का संबंध किस राज्य से है दोस्तों? हरियाणा से है और इनका खेल है भाला फेंक या ज्वेलियन थ्रो। कौन सा पदक जीता है दोस्तों इन्होंने? Gold medal. आगे दोस्तों लवलीना बोरगोहेन। तो लवलीना बोरगोहेन कहाँ की है? असम की है दोस्तों और 69 के जी इवेंट से इनका संबंध है। नेक्स्ट बात करते हैं पुसाराला वेनकाटा सिंधु। इनका पूरा नाम है दो, दोस्तों पीवी सिंधु का पुसाराला वेनकाटा सिंधु। और ये कहाँ की है दोस्तों? ये है हैदराबाद, आंध्र प्रदेश की है दोस्तों। और उन्होंने कौन सा मेडल जीता है Tokyo olympic 2020 में? ब्रॉन्ज पदक जीता है दोस्तों। ये अपने को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट दोस्तों रवि कुमार दहिया कहाँ के हैं? हरियाणा के हैं। और कौन सी कैटेगरी से इवेंट से संबंध रखते हैं? सत्तावन के जी से। और इन्होंने कौन सा मेडल जीता है दोस्तों? सिल्वर पदक जीता है। आगे है दोस्तों बजरंग पूनिया। इनका संबंध किस राज्य से है? हरियाणा से। पैंसठ के जी से इनका संबंध है दोस्तों और खेल है इनका कुश्ती। नेक्स्ट, बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही और मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।